नमस्कार बंदु जैशिक क्रश्न है अलग अलगत प्रश्न है और हमारे यूवा साथी जो बहुत अस्रुष्ट रहते हैं, बिमार रहते हैं। कि एक प्रश्न ऐसा है कि पूर्षों की या इस्तरियों के अंग से। प्रिशान होती बीमारी बुरी है और हम मां बनने के लायक या पिता बनने की योग नहीं रहते हैं इसलिए पूछा है कि धात जाने का कोई घरेली उपचार है आईवेदिक उपचार क्या है जो सरो मानने हो जो सब कर सके मैं आपको बताना चाहता हूं जिन बच्चों को धात की बीमारी है उन बच्चों को चाहिए कि वो रात को जो का आटा भीगो दें या जो भीगो दें और सुबह उसका पानी पीले सुबहें जो आप समझते होंगे ग्यों का यह प्रकार है जो 100 gr जो ले लिजी राथ को दो करके रात में पानी में डाल दीजा उसे एक लीटर पानी में फूल जाएंगे और फूलने के बाद मीं जो पानी उसमें आएगा वस की तरह से आपके धात रोक को समप्त करनेता है पर जब हम जो का पानी पी रहे होंगे तब हुमें चाय कोफी नहीं पीना चाहिए और एक साथ में गरम ठंडा नहीं खाना चाहिए भस इतना परेज करना माल संडा नहीं सब्सक्राइब नहीं हो रहे हैं पर आपको मिल जाएंगे तो आप जो का पानी रात में विखोकर सुभए जो का पानी पी करके आप 15 दिन में दात के रोग से मुक्त हो जाएंगे और जो का पानी जो हता है वो प्रोटीन कैल्सियम विटामिन सब को पूरा करता है भूख बढ जिन लोगों को भी दात की बीमारी है चाहे इस्तिरियों को चाहे पुर्षों को अगर आप जो का पानी पीते हैं तो जो का पानी अपने जीवन को अद्बुद और नया कर देता है तो आप इस प्रणाली से जुड़ करके जो का पानी पीकरके अपने तत्तु को अपनी सर् बहुत बदन दिवाए